Hello everyone, welcome back to our channel Hyper Trade SB. मैं हूं मोहम्मद सोहेल। अगर आप पहली बार यूट्यूब चैनल पे आए हैं, यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करिए। दोस्तों, गोदरेज कंज्यूमर प्रोडक्ट पे मैं बात करे हुए काफ़ी समय हो गया है, क्योंकि मेरे टारगेट अचीव होने के बाद मैं स्टॉक में अपॉर्चुनिटी देखा नहीं और मुझे देने का दिल भी नहीं बोला। अब उसके बाद अपॉर्चुनिटी तो नहीं है, तो हम लोग इसमें क्या करें, तो मैं कुछ नहीं किया। तो अब उसके बाद देखो, स्टॉक दो बार हाई लगाया, हमारा यहाँ पे निकल गया। उसके बाद स्टॉक नीचे आया without any breakout, previous breakdown का सपोर्ट लिया, ऊपर गया, जिसको हम लोग रिटेस्ट बोलते हैं। रिटेस्ट रिवर्सल बाइंग का होता है, जो यहाँ पे हुआ। उसके बाद ये लेवल पे आया, फिर से यहाँ पे वही काम करने की कोशिश कर रहा था। तो दोस्तों, मैं आपको एक बात समझाना चाहता हूँ, कभी भी मार्केट में एक ब्रेकडाउन लेवल पार करता है ना, या तो उस ब्रेकडाउन लेवल को ब्रेकआउट बना के हेवी रैली देना चाहिए, वरना यहाँ नीचे आके इसी सेम ब्रेकडाउन से रिजेक्ट होके नीचे गिरना चाहिए, जो अपना प्रीवियस हाई लेवल होता है, राइट। ये क्या किया, ये फिर इस तरह का लेवल ब्रेक करने के बाद फिर यहाँ से एक फेक ब्रेकआउट देने की कोशिश किया। यहाँ पे कई लोग फंस चुके हैं दोस्तों, कई लोग यहाँ पे फंस चुके हैं। तो मुझे अपॉर्चुनिटी कहीं पर भी नहीं दिखी, कहीं पर भी नहीं दिखी, और स्टॉक हो गया फॉल। अब फॉल हुआ, फिर से स्टॉक ऊपर गया, तो ये वैसे ही गड़बड़ कर रहा था। अब इस गड़बड़ में स्टॉक क्या हुआ पता है, 25 EMA का लेवल ब्रेक करते हुए यहाँ पे जो फॉल हुआ है, यहाँ पे बायर्स को ट्रैप करके फॉल हुआ है, दिख रहा है। और कभी भी प्लस लेवल MACD ऊपर बाइंग लेता है इम्प्रॉपरली, वो बायर्स को ट्रैप करने के लिए ही लेता है। तो दोस्तों, रियल रैली क्या है? रियल रैली वो है जो प्रीवियस ब्रेकआउट पे ब्रेकडाउन बना के ऊपर जाके रिटेस्ट करके रैली देना। अब उसी तरीके से यहाँ पे देखो, यहाँ पे भी लोगों को सताया स्टॉक, ठीक है। उसके बाद प्रीवियस ब्रेकडाउन का ब्रेकआउट का रैली यहाँ प्रॉपर दिया, फिर उसके बाद स्टॉक यहाँ पे सताया, फिर फॉल हुआ। अब स्टॉक फिर से उसी लेवल्स पे कंटिन्यूअसली एक फेक तरीके से ट्रेडिंग कर रहा था, इसीलिए मुझे देने का मन भी नहीं करा। और इस तरीके से स्टॉक्स करते हैं दोस्तों। अभी स्टॉक में क्या है, सिंपल स्टॉक में यहाँ पे एक प्रीवियस ब्रेकआउट का ब्रेकआउट लेवल है, जो स्टॉक यहाँ से रिजेक्ट हुआ है। अब जो स्टॉक यहाँ से रिजेक्ट हुआ है, क्या प्रॉपरली रिजेक्ट हुआ है? नहीं, इम्प्रॉपर रिजेक्ट हुआ है। इम्प्रॉपर रिजेक्ट क्यों हुआ है? क्योंकि स्टॉक के अंदर स्टॉक 40 RSI आज ब्रेक कर चुका है, जो इंडिकेट कर रहा है कि स्टॉक के अंदर सेलिंग और आने वाली है। तो सेलिंग जो आएगी तो स्टॉक के अंदर ब्रेकआउट पे एंट्री कहाँ पे कर सकते हैं दोस्तों? प्रीवियस ब्रेकडाउन लेवल पे हम लोग एंट्री कर सकते हैं। जो प्रीवियस ब्रेकडाउन लेवल का पहला लेवल जो रहेगा ये वाला रहेगा, दूसरा जो लेवल रहेगा वो ये रहेगा।
इन दोनों के अलावा स्टॉक इन बिटवीन यहाँ कहीं पर भी ऊपर जा रहा है तो फिर 25 EMA से ही रिजेक्ट करेगा। तो मैं सजेस्ट करूँगा स्टॉक को वॉच लिस्ट लगा लो। ये वाला बाइंग लेवल स्टॉक में देखने को मिला तो ठीक है, एंट्री करेंगे। अगर ये वाले के नीचे कहीं पर भी मिला तो भी एंट्री करेंगे, पर यहाँ ऊपर कहीं पर भी मैं एंट्री के सजेशंस नहीं दे रहा हूँ। यही था मेरा latest update Godrej consumer products पे। अगर आपको स्टॉक पे एनालिसिस समझ में आया, वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए एंड यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you for watching my video.